एवरीवन तो आज हम बनाने वाले हैं मंचूरियन। तो मंचूरियन के लिए मैंने प्याज जो है पात गोभी अच्छे से कट कर लिया छोटे छोटे स्लाइसेस में, फिर गाजर को ऐसे ग्रेट कर लिया चॉपर में। तो इसको इस तरीके से चॉपर में जब कर दें तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये मंचूरियन। तो इस तरीके से सारी चीज़ें जब अच्छे से ग्रेट हो जाएँ तो उसे उसमें हल्का सा थोड़ा सा मिर्च एक चम्मच ऐड करें, एक मिर्च चम्मच तो काटेंगे तो वैसे ही हो जाएगा। तो इस तरीके से सारी चीज़ें मेल्ट कर दें हल्का सा नमक डाल के, ताकि इनमें जो पानी हो वो छोड़ दें। तो इस तरीके से अच्छे से मेल्ट करके हमें छोड़ देना है दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद जब तक ये रेडी होता है, थोड़ा सा पानी छोड़ता है, तब तक हम प्याज को अच्छे से तल लेते हैं। तो प्याज को मैंने कढ़ाई में अच्छे से ऐड किया, उसके बाद ये अच्छे से थोड़ा सा ब्राउन करना है, जब तक कि थोड़ा सा कलर इसका चेंज ना हो जाए तो ब्राउन करके हमें इसे निकाल लेना है। तो उसके बाद मैंने गाजर भी कट करके रखा हुआ है, तो गाजर को गोल गोल सा शेप कट करके रखें ताकि उसका फ्लेवर अच्छा आए। तो देखिए प्याज तल के रेडी हो गई, तो उसे हमने निकाल लिया, उसी में हमें गाजर भी तल लेना है। तो गाजर को भी इस तरीके से ऐड करके अच्छे से तल लें ताकि ये मंचूरियन बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इस तरीके से एक बार ट्राई करके देखें। तो उसके बाद शिमला मिर्च को भी छोटे छोटे स्लाइसेस में कट किए हैं, जिस तरीके से सब्जी के लिए आप कट करते हैं उसे भी अच्छे से फ्राई कर लें। सेम इसे निकाल लें। उसके बाद जब ये थोड़ा सा पानी सारा छोड़ देना तो इस तरीके से हाथों से अच्छे से दबाते हुए हमें इसे गा पानी निचोड़ लेना है, मतलब गाड़ गार लेना है या फिर निचोड़ लेना है। तो इस तरीके से निकाल लें। जब पानी हमारा निकल जाए सारा तो इसे एक साइड इसमें जो है सारे पानी अच्छे से निकालें, बिल्कुल भी इसमें पानी ना रह जाए। तो जब ये पानी निकल जाएंगे अच्छे तो इसमें उसी थाली में हमें ट्रांसफ़र कर लेना है। उसके बाद आधी चम्मच अगर आपके पास जीरा पाउडर हो तो वही ऐड करें, बट मेरे पास नहीं था तो मैंने थोड़ा सा गरम मसाला और डेढ़ कप मैंने अरारोट लिया है। तो आप चाहें तो मेजरमेंट वाले कप से डेढ़ कप डेढ़ कप ले सकते हैं। तो उसके बाद जब गोलियां बन बनने लायक हो जाए तो हमें इस तरीके से छोटे छोटे लड्डू का शेप देके गोलियां बना लेनी है। जब गोलियां हमारी बन जाए तो जिस तेल में हमने फ्राई किया था सारी चीज़ें, उसी तेल में हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है। तो अभी हमारे तेल भी अच्छे से गर्म हो गए हैं, थोड़ा सा और मैंने तेल ले लिया ताकि ये फ्राई करने में आसानी हो जाए। तो इस तरीके से सारे बबल्स जब बन जाएं तो इस तरीके से तेल में ऐड करके आपको फ्राई कर लेना है, ताकि बाद में मंचूरियन बिल्कुल भी पकाते वक्त हमें ये ध्यान देना है कि ये सारी चीज़ें जब पकी होंगी तो बहुत ही कम टाइम में, केवल इस इन्हें बनाना जितना सब्ज़ी काटने और इसे बबल्स बनाने में टाइम लगता है, इसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो ये हमारे बबल्स बिल्कुल भी तल के रेडी हो गए थे। तो इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे, थाली में निकालें या प्लेट में, जिसमें भी आपके जो चीज़ों में बर्तन हो वही निकाल ले सकते हैं। तो ये देखिए फ्राई हो गया था। उसके बाद हमने एक बर्तन में बाउल निकाल लिया। उसके उसके बाद क्या किया, मार्केट में मंचूरियन का दोबारा से जो बचे हुए थे वो भी तल लिया। मंचूरियन जो मार्केट में मसाले मिलते हैं पैकेट वाले, आपको ये वाले पैकेट अगर लाएंगे तो आपको मंचूरियन बनाना बिल्कुल भी आसान हो जाएगा। तो ये फ्लेवर बहुत ही यम्मी आता है, टेस्टी आता है, तो ये ज़रूर एक बार मार्केट से ला के बनाएं घर पे। तो ये देखिए पानी को हमने आधा लीटर पानी अच्छे से गर्म कर लिया जब तक ये उबाल आ गया। उबाल आने के बाद इसमें मंचूरियन का जो पैकेट है उसे हम खोल के इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना। तो मैंने दोनों पैकेट ऐड किया था क्योंकि ढेर ज़्यादा लोगों के लिए बनाना था, तो दो लोगों के लिए बनाना, दो चार लोगों के लिए बनाना हो तो एक पैकेट यूज करें। तो उसको जब अच्छे से मिक्स कर लिया तो एक चम्मच, मतलब खाने वाले चम्मच से चार चम्मच आपको इसमें सॉस, टमाटो सॉस ऐड कर देने हैं। टमाटो सॉस ऐड करने के बाद इस तरीके से चलाते हुए अच्छे से सारी चीज़ें मेल्ट कर लेनी है। तो मेल्ट करने के बाद कढ़ाई में तेल जो था निकाल के उसी तेल में लहसुन और मिर्च अदरक का पेस्ट अच्छे से फ्राई कर लें। तो पहले लहसुन और अदरक का पेस्ट जब फ्राई करेंगे तो उसके बाद जो मिर्च हमने कट करके रखी हुई है उसे भी अच्छे से इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो मिर्च मिर्च वगैरह जब अच्छे से फ्राई हो जाए तो जो हमने घोल बना के रखा हुआ है वही इसमें ऐड करना है। तो अभी आपको मिर्च हमारी अच्छे से ब्राउन नहीं हुई तब तक ध्यान देना है। तो जब ब्राउन हो जाए तो उसमें जो हमने बताया ना कि घोल बना के रखा हुआ था वो ऐड कर दें। उसके बाद जो चीज़ें सारी हमने फ्राई करके रखी हुई है वो सारी चीज़ें एक ही साथ सारे इसमें ऐड कर देने। तो ऐड करने के बाद थोड़ा सा चलाते हुए हमें इसे जब तक ही पकने ना लगे, इसमें अरारोट का घोल बिल्कुल भी ना ऐड करें और इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करें। नमक ऐड करते वक्त ध्यान रहे कि हमने पत्त गोभी को पानी निकालने के लिए भी उसमें नमक ऐड किया था, तो ये ध्यान आपको देना है। तो इसमें अरारोट का घोल बहुत लोग यूज करते हैं, तो मैं ग्रेवी वाला बना रही थी तो बट इसमें घोल नहीं डालना है बिल्कुल भी। अच्छे से ये अब्जॉर्ब कर लेते हैं, जो भी पानी आप इसमें ऐड करेंगे वो अच्छे से सोख लेते हैं बबल्स। तो जब सारे बबल्स इसमें ऐड करने के बाद इस तरीके से चलाते हुए जब रहें तो उसके बाद रेड चिली सॉस अगर आपके पास हो तो वो ऐड कर देंगे तो इसका कलर बिल्कुल भी ठेले वाले, मार्केट, होटल वाले, सारे होटल वालों को इस तरीके से मंचूरियन एक बार बनाएंगे तो सारे होटल वालों की रेसिपी मंचूरियन की फेल हो जाएगी इस रेसिपी के आगे। यकीन मानिए, गारंटी के साथ बताती हूँ, बहुत ही टेस्टी बने थे। एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर किया करिए। तो मैंने दो चम्मच इसमें रेड चिली सॉस डालते ही इसका कलर देखते हैं, देखिए आप कितना चेंजिंग आ गई इसमें, बहुत ही जल्दी चेंज हो जाता है। तो हमें इसे जब तक उबाल ना आए तब तक पका लेना है। एक बार जब उबाल आ जाए फिर उसके बाद गैस को हमें बंद कर देना है। बंद करने के बाद जो धनिया पत्ती वगैरह जो हमने कट करके रखी हुई है वो भी इसमें ऐड कर देंगे। तो धनिया पत्ती ऐड करने से पहले हमें थोड़ा सा इसे पकाना बहुत ही ज़रूरी है ताकि अच्छे से सारे फ्लेवर बबल्स में घुल जाएं, अच्छे से मिक्स हो जाएं, मेल्ट हो जाएं। तो इसे अच्छे से पकाते हुए हमें ध्यान देना है कि ये जब तक पके ना तब तक हमें उतारना नहीं है। तो ये जब पक जाएगा ना तो आपको खुद ब खुद लगने लगेगा कि ये बिल्कुल भी गाढ़े हो जाते हैं। इसमें अरारोट डालने की आपको घोल बना के ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो उसके बाद मैंने थोड़ा सा उसका फ्लेवर और भी यमी आ जाए तो मैंने धनिया पत्ती, सोया पत्ती सारी चीज़ें इसमें ऐड कर दी। ऐड करने के बाद ये हमारे बिल्कुल भी बन के रेडी हो गए थे। तो मैंने एक बाउल में निकाला।
तो बाउल का निकाला हुआ मैं दिखाती हूँ कि किस तरीके से आप निकालें इसकी ग्रेवी, आपको लगेगा कि बिल्कुल भी मार्केट के जैसे बने थे। इस तरीके से होटल वाले आपको जिस तरीके से सर्व करते हैं उसी तरीके से मैंने आपको दिखाया कि देखिए ये कितने यम्मी और टेस्टी बने थे। I hope दोस्तों मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करिए अपने फैमिली अपने दोस्तों के साथ, ताकि हर तरह की नई नई रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। तो ये देखिए थोड़ा सा टेम्पटिंग दिखने के लिए सारे लोग प्याज ऐड करते हैं, तो मैंने धनिया पत्ती ही ऐड कर दी। तो ये देखिए बहुत ही यमी बने थे, एक बार ट्राई करके देखिए, ज़रूर ज़रूर बनाइएगा। अगली वीडियो में कुछ नया लेके फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।